एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ जुड़ गये हैं, आदित्य जी ने हमें कॉल किया है मत्रुरा से, आदित्य जी स्वागत है कारिक्रम में प्रश्न करें आँ जी सवाल करें हमें हमारे दादा जी हैं, उगे गुटनों में बहुत दर्द रहता है जी तो उसके लिए पूसना दादी जाबते हैं दादा की एज़ बता दीज़ और कब से तकलीफ है दादा जी की एज़ है एज़ टी बहुत मुआरक आपके दादा, आपकी आशी रवाद के लिए अभी तक सलामत है भगवान उने सलामत रखे, ये बहुत कीमती होते है इनकी ऐसे ही सेवा किया कर ये और देखिए, ये दर्द जा सकता है दो तरीके हैं एक तो आप दवा खुद बना लें और एक दवा का नाम भी बतायता हूँ मैं दवा खुद बनाने के लिए आपको असली गौन सिया लेना होगा गौन सिया नकली बहुत मिलता है ये जायके में कड़वा होता है रंग में काला होता है इसे काला गौन भी कहते है या गौन सिया कहते है और सिर्फ सो दो सो ग्राम खरीब लीजे आदा आदा ग्राम दादा जी को बगेर चर्बी के दूसरे नाच्ते और रात को खाने के बाद खिलाया करें ये सो दो सो ग्राम खत्म होने से पहले आपके दादा जी का रोग मुक्त होना मुमकिन है दवा के तौर पर चाहिए तो आप के अफसुल टी केर सुबा शाम दे सकते हैं इसी तरह लेकिन आपको दादा को फायदा होना मुमकिन है और एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ है दिशा जी ने हमें कॉल किया है हर्याना से दिशा जी सवाल करें हकीम जी ना चल रहे है ना लाइब उत्थे हुन अनो गल करने है बिल्कुल हकीम साब सुन पा रहे हैं आपको पूछिए सवाल अच्छा जी अदाब बताईए मैं सुन रहा हूँ आपकी बात बल्गम है जी हमारे को बल्गम का बारे में पूछना है जी तून का सिर्का बोटे है ना अच्छी तरह से बुछेते हैं ठीके ठीके बल्गम है तो जी जी तून का सिर्का आपके काम नहीं आएगा यह ठंडा होता है और जिनको बल्गम बनता है वो ठंडी परवर्ती के होते है तो उन्हें गरम चीज लेनी चाहिए एक नस्खा बड़ा कामियाब है दवा भी बतायादा है नस्खा भी बतायादा है जो आपको चाहिए वो खुद बना ले या मार्केट से ले ले रुखिए लिसोडा उन्नाब अलसी सो सो गराम खरीदें तीस गिराम पीपलें जो आपके किचन में गरम मसालों में पाई जाती है वो तीस गिराम इसे मिला कर पौडर बनाएं एक चमच रोजाना या दो बार भी खा सकते हैं शाम को भी गरम पानी से लिया करें आपको ठीक होना मुम्किन है इसमें इस वक्त जरूरत है आप जैसे लोगों को या हर आदमी को जो स्वस्त भी है उसको भी इम्मिनिटी की पावर की दवा जो आपको रोप पित्ती रोदक शमता बढ़ा दे तो माजून आर केर भी आप ले सकते हैं सुबा शाम एक एक चमच आप स्वस्त जिंदगी गुजार सकते हैं एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं तेलंगाना से हमें कॉल किया है जबार साहब ने जी सवाल करें आप अजिन साब है जी जबार भाई स्वाल अलेकम वह स्वालए जीते रही है जबार भाई बता क्या सवाल ने जाइबन हम तेलंगाना से बात कर रहा है तकरीबन साथ साथ से जी जी उल्मा एक पर नहीं है जिल्दम प्रफशल मौटा लाल हो जाता हार जाए जिल्मम गरम जाता और उसमें जोओं जिन्वेगाडाती मैं जल्टा पर पिछले साथ साल है और शुगर और बीपी मेरी मावन है ठीके जबार भाई काफी तकलिव उठा लिया आपने मैं आपको बताता हूँ एक दवा और एक घरेले नुस्खा जो आपको असान हो कर सकते हैं गरेले नुस्खे के तोर पर गौन सिया खरीदें और सो दो सो ग्राम अगर मिल जाए असली लेना जरूरी है नकली बहुत मिलता है इसको पाउडर बनाएं और दो चुटकी सुबा ये चुटकी है ना दो चुटकी सुबा दो चुटकी शाम नाचते और खाने के बाद इस्तमाल करना है परियोग करना है बगहर चर्बी के दूस से पानी से या जूस से जैसे आपके हालात हो रही से तो जूस से भी ले सकते और यह असली मिले तो ले नहीं तो फिर आपके अपसुल्टी केर ले सकते हैं सुबह शाम एक टीफो टाइगर के अपसुल्टी केर सुबह शाम लिया करें बगार चरबी के दूस से पानी से जूस से आपको फाइदा होना मुम्किन है को और एक और दर्शक है हर्याना से निशा जी हमें कॉल कर रही है निशा जी स्वागत है क्या प्रश्न करना चाहती हैं अप जी मेडम मुझे तीन साल पहले मुझे प्रोबलम भी थी तो उसके निशान और जहां पे फह टाना उस ठाला उता था जहा इत्क कउरोगे तैस उस लो और निशान निशान वाइन मुद और जो पी चाना है कुछ स्क्पिन के वह पत्ली हो गी जै तो उसके हैं है जी ठीक है अलसी बीजे पांच सो ग्राम अलसी तो सभी जानतें तकरीब नहीं तो आजकल जानकारी नहीं भी हो तो फोन में हमने सच किया सामने अलसी आ जाती है एक खटमल जैसी होती है खटमल की खटमल के रंग की तिलहन में से एक है खटमल की ही शकल की होती है जालसी पांच सो ग्राम लेके भून लें हलका सा और पाउडर बना लें और इसमें आप को मिलाना है तो ग्राम नमक जैतून जैतून का एक रसायन आता है जिसको नमक जैतून हम आसान जबान में कहते हैं और इसको ऐस्टेक जैतुन वग्यानिक जबान में कहते हैं ऐस्टेक जैतुन का इसमें सो ग्राम मिला लें और पौडर मिक्स कर लें और एक ग्राम सुबा एक ग्राम दुपेर एक ग्राम शाम खाने से पहले भी खा सकते हैं बाद मी खा सकते हैं और पानी से लें आपको फाइदा मों की लिए एक और दर्शक हमारे साथ जोड़ गए हैं हलो कि बिल्कुल नाम बताएं किया नाम है आपका कहां से कॉल करने हैं रंजी ट्यूपी जी सवाल पूछें उमर कितनी हैं उमर साट साल रंजी साब अपने दिल का खया लखें और ये उमर 45 से 60 साल की बड़ी खया लखने वाली उमर है और यहां पर हर शख्स को इस वक्त में हमारे खून की चर्बी इस कदर बढ़ जाती है कि हमारे हाट के नसों को ब्लॉक करने लगती है जैसे कोई नली होती है, बरतन दोते-दोते ब्लॉक कोने लगती है, ऐसी खून की नली है इस वक्त में हर आदमी की ब्लॉक हो रहे हैं चाहा उसे पता हो यह नहा हो जिसका सांस फूलने लगता है उसको बहुत बड़ी प्रावलम कभी भी हो सकती है आप इसकी चाहें तो जाच करा लें और अगर नहीं कराना चाहें तो एक नसका बड़ा कारगर है आपकी और हमारी उम्र के लोगों को अगर निरोगी भी हो तो लेना चाहिए मैं हर घर में इस नसके को पहुचाने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि इस उम्र में दिल का दोरा पड़ता है दिमाग का अटेक आता है ये बहुत परिशानी उसमें आदमी बैट पर पड़ जाता है कोई ख्याल नहीं करता है अलादें इतनी अच्छी नहीं है और गरीब गर्बत बहुते गरीबी बहुते आदमी जेवर बेच कर इलाज कराता है घर बेच करदा लेकर करता है तो देखिए लीबू का रस निकाली है एक लीटर अद्रक का रस एक लीटर लीबू अद्रक और लहसंद का रस एक लीटर और जैतून का सिर्का एक लीटर बाहर से लेना पड़ेगा जैतून का सिर्का इसको मिक्स कर दें और तीन-तीन चम्मच सुबा-शाम खाने के बाद लिया करें आपको फायदा होना मुम्किन है और दर्शक इस वक्त हमारे साथ मौझूद है आंदरप्रदेश से केवल जी ने हमें कॉल किया है केवल जी स्वागत है क्या परेशानी है आपके साथ देखे मैं हलो जी नमस्ते जी अपने इस सर्वाइकल करें कोड़ा प्रोलम जासे डिस्का और गैस अज़िदी की भी है गैस भी है काफी परिशान है चो देखो बटा मेरी तरह ऐसे बैठे हैं अभी अभी बैठ जाए हैं जैसे मैं करता हूं ऐसे करते रही है कर लेंगे तो आपको आसानी हो जाएगी तो बाद में याद नहीं रहा तो मुश्किल होगी सर्वाइकल के लिए एक अच्छा हिलाज है एक एकसरसाइस है यह देखिए यह कान आप अपने मौड़े से मिलाया करें दिन में दो तीन मिनिट यह करना है पूरे दिन में और ऐ ऐसे ऐसे पूरी तर बोड़े ऐसे यह दो तीन मिनिट यह करना है तो एक एक मिनिट करके तीन मिनिट कर ले ऐसे आपको छै मिनिट एकसरसाइस करनी है दसमें दिन सर्वाइकल आप ढूंडेंगी कि कहां गया आपका ठीक है अब गैस के लिए अगर बहुत परिशानी है तो बड़ा काम्याब नसका हमने देखा कि भी जो मैथी है आपके घर की किचन में मैथी का दाना तो यह 500 ग्राम अगर ली जाए और जैतून का नमक 100 ग्राम अगर मिल जाए अच्छा यह रसाइन होता है जैतून का नमक भी कहते हैं इसे जैतून का रसाइन भी कहते हैं और एस के साथ पॉडर बना ले मैथी के साथ और अधा अधा चमज सुबा शाम या सुबा दुपैर शाम पानी के साथ लिया करें तो कि आपको लएगा ऐसा कि आप फॉरन ठीक हो गए एक दो दिन में लेकिन आप इसे खाते रहें जब तक पूरा खतम ना कर ले क्योंकि ये फिर वापस नहीं आने देता है वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं उनसे बात्चीत हम कर लेते हैं अंबाला से हमें कॉल किया है स्वर्ण कॉर जी ने स्वर्ण जी बताईए क्या परिशानी है आपके साथ नमस्कार सर जी में आदव सर जी मेरी साथ है जो उनको सांस की बहुत प्रॉब्लम है जी जी बोले पूरी बात बोले जी जी उनको सुगर भी है सांस की बहुत जाना प्रॉब्लम को खांसी होती है वो ठीक ही नहीं होती है दवाई भी परवाई उन्हें ने मगर फर्क नहीं बढ़ रहा है जी ठीक है हाँ दमे के लिए एक दवा अच्छी है और वो आप खुद बनाए देखिए एक दवा कहें जिसे हम लिसोडा कहते हैं लिसोडा आप लिसोडा लिसोडा उन्नाब अलसी और पीपले लिसोडा उन्नाब और अलसी सो सो गिराम लेना है और पीपले तीस गिराम आपके किचन में के गरम मसालों में एक लंबी लंबी एक डेड़ इंच की पाई जाती हैं वो पीपले हैं आपकी सासूमा ज़रू जानती होंगे अगर आपको नहीं पता दो इनको पौडर बनाके ए चम्मच रात को पानी में डालके उन्हें यूज कराय करें यह शुगर वालों के लिए एक तुफ़ा है बहुत फाइदा होगा उनको राजधानी दिली से एक और कॉलर इस वक्त हमारे साथ हैं कृष्णा जी हमें कॉल कर रही हैं उनसे बात चीत करते हैं कृष्णा जी अजी हम पोंको यह problem है मेरी आख आख में ड्राहरम हों बिल्या जाती है मैं बहुत परिसान हूं आख से करीब ही एक साल हो गया मैं बहुत दवाई करा लें लेकिन मेरे आख के ड्राहरनेश खुत म नहीं हो रहे हैं कि उमर कि नहीं हाएं हमारी उमर्हेंग स्धान चोवन साथ. चोवन साथ. यहार. दीजिए एक बड़ा आसान नस्का है आंखों की कई परिशानियों के लिए आंखों की कमजोरी के लिए डाइनेस के लिए रोशनी के लिए और बहुत से विटामिन ए है इसमें और दिमाग के लिए भी है और वो है कि आप गाजर जब मेसर हो आपको मार्किट में गाजर तो जादतर रहती है आज भी है और एक गलास गाजर का जूस और उसमें अदा ग्राम गाउन मारिंगा सफेद वाला गाउन मारिंगा आता है इसे सहजन का गौन भी कहते हैं सफेद वाला गौन मौरिंगा सफेद आधा ग्राम लें और इसको गाजर के जूस मिला के रोज पी लिया करें आपको फायदा होना मुम्किन है वाजद अली साहब इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं उनसे बातचीत करते हैं सुवाव का प्राउब्म है हमारे मूग हो दाद ग्याद ग्यास प्राउब्म है आइक नस्थका है जो बेहतर काम करता है मैं जिस से भी शेयर करता उसको बड़ा फाइदा होता है फीडबेक आते हैं बहुत अच्छे और वह है मेथी को आप ले ले पांच सु ग्राम इसको पाउडर बनाएं बहुत बारीक ना करें थोड़ा सा मोटाई रेंदें जैसे सूजी होती है अटे की तरह ना करें या मेदे की तरह इसको पाउडर बनाएं और एक नमक आता है नमक जैतून कहते हैं इसे ये देखने में नमक जैसा होता है खाने में नमकी नहीं होता जैतून का रसाइन भी से कहते हैं जैतून का एस्टेक इंग्लिश में कहते हैं विग्यानी भाशा में तो ये सौ ग्राम पांच सौ ग्राम मेथी में मिला कर पाडर बनाएं एक एक चम मश्रूबा शाम खाएं पानी के साथ और आपको ऐसा लएगा आपको फॉरण फायदा हो गया दो चार दिन में लेकिन आपको ये खाते रहना है जब ठीक हो जाएं तो एक ही खुराक लिया करें और लेकिन लबे टाइम तक खाएं ताके आपके बेट के तमाम मामला ठीक हो सके हैं